Hello everyone, welcome again to Ramanujan School of Studies Zero to Infinity. Chapter eight the circle में आज हम लोग करने वाले हैं लेक्चर एट और इसमें इक्वेशन ऑफ circle को ही फाइंड आउट करना है, लेकिन क्वेश्चन जो है एग्जाम्पल में है, एग्जाम्पल 17 का क्वेश्चन नंबर 13 से 20 तक का क्वेश्चन करेंगे। बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन आने वाला है, मजा आएगा ये सब क्वेश्चन करने के बाद। आपका जो है ना, जो क्लास ट्वेल्थ का जो circle में चैप्टर है वो बहुत ही इजी, इसके लेवल में बहुत ही कंपेयर में बहुत ही इजी लेवल का क्वेश्चन होता है वो। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये क्वेश्चन का ओरिजिनल स्क्रीनशॉट है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है जिसको करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी। तो यहाँ पे फिफ्टीन से लेके नाइनटीन तक ये जो पांच क्वेश्चन है ऑलमोस्ट लगभग लगभग सेम है, बट एक दो क्वेश्चन इसमें से हम लोग करेंगे और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन को देखिए, पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे, और जब आप देखेंगे ना क्वेश्चन तो आपको लगेगा कि जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि सारा कुछ जो है ना आपको, मतलब आपका कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है क्वेश्चन में और क्यों ऐसा कॉन्सेप्ट लग रहा है, एक एक चीज नजर आएगा। चलिए कह रहा है find the equation to a circle, हमें इक्वेशन ऑफ circle फाइंड करना which passes through point one minus two, four minus three and which has its centre on straight line three x plus four y is equal to seven. चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। हम एक equation of circle find out करना है, तो जब भी equation of circle find out करने के लिए बोला जाएगा तो आप क्या करना है, एक circle को ड्रॉ कर लेना, ठीक है। अब कह रहा है कि circle तो हमने ड्रॉ कर लिया और ये जो पास कर रहा है कहां से पास कर रहा है, वन एंड माइनस टू से, तो दो पॉइंट ले लेते हैं, एक पॉइंट यहाँ, suppose this point is P जिसका कोऑर्डिनेट है वन माइनस टू, इस पॉइंट से पास कर रहा है, दूसरा फोर माइनस थ्री, दूसरा पॉइंट कहीं पे और ले लेते हैं, फोर माइनस थ्री ले लेते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है, फोर क्यू ले लेते हैं यहाँ पे फोर माइनस थ्री, राइट। तो इस दोनों पॉइंट से क्या हो रहा है, circle पास कर रहा है। दो कंडीशन गिवन है, क्योंकि इक्वेशन ऑफ circle निकालने के लिए हमें तीन independent geometrical interpretation, geometrical condition की जरूरत होती है, जैसा कि हम लोगों ने थ्योरी में देखा था। और एक इसके साथ एक और दिया है which has its center on a straight line three x plus four y is equal to seven. So we have to draw a straight line which is pass. एक स्ट्रेट लाइन हमको ड्रॉ करना होगा यहाँ पे, चलिए हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया और ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ इस तरह से करेंगे कि ये जो स्ट्रेट लाइन हमने ड्रॉ किया ये सेंटर से पास होगा और इसका सेंटर, circle का सेंटर मान लेते हैं this centre is alpha beta, ठीक है, alpha beta is the centre of the circle. और ये जो सेंटर है किस पे लाई कर रहा है, three x plus four y is equal to seven पे लाई कर रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है। तो हमें अब क्या निकालना, इक्वेशन ऑफ circle, राइट। अब आप ध्यान से देखेंगे, चूंकि alpha beta lies on the line Three x plus four y is equal to seven. So we can write here three alpha plus four beta is equal to seven. Equation first हो जाएगा, क्योंकि अल्फा बीटा लाई कर रहा है किस पे, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन पे। दूसरा कंडीशन क्या आ जाएगा यहाँ पे, ध्यान से देखिए कि अगर P से हम लोग मान लेते सेंटर ये O है, ठीक है, सपोज ये O है, P से O को मिलाते हैं और O से Q को मिलाते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या नजर आएगा कि OP को जो डिस्टेंस होगा वो OQ के डिस्टेंस के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों Radius है। सो डिस्टेंस फॉर्मूला यहाँ पे लगाएंगे। सो ध्यान से देखेंगे अल्फा माइनस वन का whole square plus beta minus minus two का होल स्क्वायर, यहाँ पे इस तरह से लिख लेंगे। इसका क्या है हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला, ये स्क्वायर रूट हो जाएगा किसका, ओपी का distance. So we can write here same चीज यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, अल्फा माइनस फोर का whole square plus beta minus minus three का होल स्क्वायर, राइट। ये हो गया हमारा होल स्क्वायर। ओके, तो इस सारा का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट हो जाएगा। सो यहाँ पे हमें क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पे स्क्वायर होल स्क्वायर करना होगा और ये स्क्वायर रूट, ठीक है। तो इस तरह से डिस्टेंस जो है OP is equal to OQ हम लोगों ने कर लिया। अब क्या करना है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो अल्फा माइनस वन का whole square plus beta plus four का whole sorry beta plus two का whole square is equal to alpha minus four का whole square plus beta plus three का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना होगा, एक्सपैंड करना होगा। एक्सपैंड करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगा, alpha square plus one minus two alpha plus beta square plus four plus four beta is equal to alpha square plus sixteen minus eight alpha plus beta square plus nine plus six beta, ठीक है। ये नाइन कैसे आया, थ्री का होल स्क्वायर, ये सिक्सटीन कैसे आएगा, फोर का होल स्क्वायर। सो अब देखिए राइट हैंड साइड और लेफ्ट साइड हैंड साइड में अल्फा है, स्क्वायर है, अल्फा स्क्वायर कैंसिल हो गया, बीटा स्क्वायर प्लस साइन में बीटा स्क्वायर कैंसिल हो गया। सो अब ओवरऑल सम अप करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक साइड अगर लिखेंगे so minus two alpha plus four beta, ध्यान से समझेंगे, minus two alpha plus four beta, यहाँ minus eight alpha right left hand side में आ जाएगा तो प्लस एट अल्फा हो जाएगा, ठीक है। और प्लस सिक्स बीटा है तो माइनस सिक्स बीटा हो जाएगा, right, plus one plus four यहाँ पे फाइव है और सिक्सटीन प्लस नाइन तो ये ट्वेंटी फाइव है, तो minus twenty five is equal to zero. Okay, so अब यहाँ पे minus two alpha plus eight alpha कितना हो जाएगा, six alpha, four beta minus six beta कितना हो जाएगा, माइनस sorry minus two beta right, minus ये twenty is equal to zero, two common ले लेंगे तो three alpha minus beta is equal to minus ten is equal to zero. So again इसको हम लोग लिख सकते हैं, ध्यान समझेंगे, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। So this is three alpha minus beta is equal to ten, ठीक है, ये इक्वेशन आ गया हमारा, right, three alpha minus beta is equal to ten. अब देखिए यहाँ पे ये एक इंडिपेंडेंट इक्वेशन है, इक्वेशन टू इसको लिख लेंगे, जो कि Radius को इक्वल करके निकला, और यहाँ पे इक्वेशन वन है three alpha plus four beta is equal to seven, three alpha plus four beta is equal to seven, जो कि इक्वेशन वन है। ये इक्वेशन वन किस कंडीशन से आ रहा है कि सेंटर पे जो सेंटर जो है ये three x plus four y वाले लाइन पे लाई कर रहा था, इस कंडीशन आएगा। तो इन दो कंडीशन से एक इक्वेशन और एक इंडिपेंडेंट कंडीशन से एक इक्वेशन, अगर इस दोनों को अगर हम सब्सट्रैक्ट करेंगे, ध्यान से देखेंगे, अब सब्सट्रैक्ट करते हैं तो ये हो गया three alpha minus beta is equal to k, और पहला three alpha plus four beta is equal to seven. So अगर सब्सट्रैक्ट करते हैं तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस, ये माइनस, ठीक है। So minus three alpha minus three alpha, so this zero minus five beta हो जाएगा, ये minus five beta is equal to three हो जाएगा। So beta is equal to three over minus five, so we can write here minus five. Beta का वैल्यू क्या आ गया, माइनस थ्री बाई फाइव। अब यहाँ पे three alpha minus beta is equal to ten है, सो अल्फा निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, three alpha is equal to ten plus beta, okay, ten plus beta हो गया। अब टेन प्लस बीटा, अब इसको लिख सकते हैं ten plus beta is minus three by five, minus three by five, so ये हो जाएगा ten minus three over five, so ये हो जाएगा पचास माइनस तीन, forty seven over how much, that is five, forty seven over five. So alpha is equal to forty seven over five multiply by three, so this is fifteen. तो we can write alpha beta, इसका कोऑर्डिनेट क्या बन जाएगा हमारा, alpha is forty seven over fifteen and beta is, beta की वैल्यू, बीटा का जो कोऑर्डिनेट आया वो माइनस थ्री ओवर फाइव, ठीक है। ये अल्फा बीटा आ गया, मतलब सेंटर आ गया। अब Radius हमें निकालना है, so we can write here radius is equal to under root, ध्यान से देखेंगे यहाँ पे अल्फा माइनस ओपी ले लेते हैं या ओ क्यू ले लेते हैं, कुछ भी ले लेंगे। सो ओपी निकालते हैं, alpha minus one that is forty seven over fifteen minus one का होल स्क्वायर प्लस बीटा कितना है minus three over five minus OP का इसका कोऑर्डिनेट क्या है माइनस टू, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus, so this is plus two का होल स्क्वायर। चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा one four six five divide by two two five का स्क्वायर रूट, टू टू फाइव का स्क्वायर रूट। ये क्या निकल गया हमारा Radius आ गया, ठीक है। अब सेंटर और Radius आ गया। अब नेक्स्ट टास्क क्या है, इक्वेशन ऑफ circle लिखना। So x minus alpha that is forty seven over fifteen का square plus Y minus beta y minus minus plus हो जाएगा थ्री ओवर फाइव का whole square is equal to radius का स्क्वायर, Radius कितना है one four six five over two two five इसका स्क्वायर रूट का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। So x square plus forty seven over fifteen का square, so we can write here two two zero nine over two two five a square plus b square minus two into a into b. So this is ninety four forty seven multiply by two ninety four divide by ये हो जाएगा fifteen x, okay, plus y square plus nine over twenty five plus six y over five is equal to one six one four six five over two two five. So अब यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, इसको एक्स स्क्वायर ऐसे लिख लेंगे, वाई स्क्वायर ऐसे लिख लेंगे, ठीक है, माइनस नाइन्टी फोर, ये हो जाएगा ninety four over fifteen x, okay, plus six y over nine, six y over five, okay, this is five, yes five, six y over five हो जाएगा। So this is equal to, अच्छा इसको साथ में ऐसे लिख सकते हैं, plus two two zero nine divide by two two five, okay, plus nine over twenty five minus one four six, one four six five divide by two two five is equal to zero, right. अब इस सभी को सॉल्व करना है, सो इसे ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा, देखिए अभी ऐड करें, इसको अलग से ऐड कर लिया मैंने, x square plus y square minus ninety four over fifteen x plus six y over five, okay, और ये हो जाता है इलेवन ओवर थ्री। कैलकुलेट करेंगे इसको तो ये आ जाएगा। फिर इसको हम सॉल्व करेंगे, so we have fifteen x square plus fifteen y square minus ninety four x plus eighteen y, eighteen y plus ये एटीन हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा fifty five, okay, LCM is equal to zero, LCM इसमें फिफ्टीन आ जाएगा। तो ये required equation of straight line हो गया, राइट। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गया। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन था, लेकिन थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, ठीक है। और ऐसे लोनी का क्वेश्चन है, लेंथ जो है क्वेश्चन का बढ़ेगा अब जाके, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया थर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है फाइंड, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है find the equation to a circle passes through point zero A B H and having centre on the x axis, ठीक है, यही क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को करते हैं, हमें क्या कह रहा है, इक्वेशन निकालना है, ठीक है। सो इक्वेशन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, आ, एक इक्वेशन के लिए हमें यहाँ से एक circle को पहले ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। circle को हम लोग ड्रॉ कर लिया, ओके, ये एक circle को हम लोगों ने ड्रॉ कर लिया। वेट ए मिनट, circle को ड्रॉ कर लेते हैं, ये हमने एक circle को ड्रॉ कर लिया। अब इस इक्वेशन ऑफ circle को फाइंड करना है। अब ये कह रहा है कि जीरो ए से पास कर रहा है, ठीक है, तो जीरो ए से पास कर लेते, मान लेते हैं पॉइंट पी है जो कि जीरो ए से पास कर रहा है। इसके बाद कह रहा है दूसरा पॉइंट बी एच से पास कर रहा है, बी एच से पास कर रहा है, ये पॉइंट क्यू ले लेते हैं, ठीक है। And having its centre on the axis of X. अब जो सेंटर का कोऑर्डिनेट होगा, चूंकि एक्सिस ऑफ एक्स है तो वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा। तो सेंटर मान लेते हैं इसका एच एंड जीरो, क्योंकि वाई एक्सिस ऑफ एक्स पे हमारा जो, अ, वाई कोऑर्डिनेट होगा वो जीरो हो जाएगा, राइट। तो अब हमारे पास अगर इसको पी क्यू इसको सी मान लेते हैं, सेंटर को सी मान लेते हैं और इसे हम मान लेते हैं ये, ठीक है, तो, अ, आ जाएगा हमारे पास O P C P Radius को बराबर करेंगे C P over C Q, जैसा पहले किया था वैसा ही कुछ करेंगे। सो एच माइनस बी का होल स्क्वायर, एच माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस जीरो, यहाँ पे बी एच है तो इसे अल्फा, एच को अल्फा मान लेते हैं, सेंटर को अल्फा मान लेते हैं, अल्फा माइनस बी का whole square plus zero minus H का whole square. So this is equal to alpha minus zero, मतलब अल्फा माइनस पी का जीरो का whole square plus zero minus A का whole square. Distance formula squaring कर देंगे तो यही आ जाएगा। सॉल्व करेंगे alpha square plus beta square minus two alpha B, alpha square plus B square minus two alpha B plus H square. So this is equal to alpha square और ये हो जाएगा प्लस ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस ए स्क्वायर। ओके, तो यहां से देखिए अल्फा स्क्वायर और अल्फा स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। So we can write here B, B square minus A square plus H square is equal to two alpha into B. So alpha can be written as B square minus A square plus H square over two B, ठीक है। तो ये B square plus H square minus A square over two B, ये क्या आ गया हमारा कोऑर्डिनेट, एक्स कोऑर्डिनेट किसका, सेंटर का, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट आ गया सेंटर का, तो सेंटर क्या हो जाएगा अल्फा जीरो, तो हम लोग सेंटर को लिख लेंगे अल्फा जीरो। अब क्या निकालना है, इक्वेशन ऑफ circle क्या हो जाएगा हमारा, एक्स माइनस, ध्यान से देखेंगे, B square plus H square minus A square over two B, X minus alpha का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का square, beta, Y minus, zero centre zero है का square is equal to radius का स्क्वायर। तो Radius कितना है हमारा, पी सी का स्क्वायर क्या लिख सकते हैं, अल्फा माइनस जीरो का square plus A square, P C square is alpha minus zero plus A square कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इक्वेशन ऑफ circle.
और इसको हम लोग लिखेंगे स्क्वायर रूट का होल स्क्वायर। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आ जाएगा बट डोंट वरी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा <clears throat> हमारा x x square plus b square plus h square minus a square divide by two b का होल स्क्वायर, ठीक है, minus two x into b square plus h square minus a square divide by two b plus y square is equal to alpha square plus a square, और अल्फा स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, b square minus a square plus h square divide by two b का स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर। अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। सो, अगर यहाँ से हम लोग ये वाले पार्ट को और ये वाले पार्ट को कैंसिल आउट कर सकते हैं क्योंकि अल्फा स्क्वायर है, कैंसिल हो गया, और x टू से टू कैंसिल हो जाएगा, right. So we can write here x x square plus y square minus x x square plus y square minus x into b square plus h square minus a square over b minus a square is equal to zero. So we can write here b, ध्यान से देखेंगे, b into x square plus y square और ये a square है, so we can write here a square minus a square is equal to LCM ले लेंगे तो ये हो जाएगा x into b square plus h square minus a square. इसको इसी तरह हम लोग लिख सकते हैं, लिख लेंगे। कौन सा है पॉइंट है हमारा वन वन, तो पॉइंट को मार्क कर लेंगे। सो दिस इज पी, ये पॉइंट होगा वन वन। दूसरा पॉइंट है टू वन, सो यहाँ पे मार्क कर लेंगे क्यू टू माइनस वन, और तीसरा पॉइंट है आर मान लेते हैं R, so this is three two. इस तीन पॉइंट से circle पास करता है, तो हमें equation of circle find out करना है, राइट। चलिए एज्यूम करेंगे equation of circle is x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. इस इक्वेशन को हम जनरल इक्वेशन ऑफ circle को एज्यूम कर लेंगे। अब चूंकि ये पॉइंट वन वन से पास हो रहा है तो इक्वेशन बनाएंगे। चूंकि वन वन से पास हो रहा है तो यहाँ पे ये सेटिस्फाई करेगा, तो वन स्क्वायर प्लस वाई के जगह one square plus two into g x के जगह one plus two into f y के जगह one plus c is constant, so we have zero. So this is two plus two g plus two f plus c is equal to zero. तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, ध्यान से देखेंगे, two g plus two F is equal to minus C minus two. ये इक्वेशन ए बन गया, सपोज इसको इक्वेशन ए मान लेते हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि ये पॉइंट पी से पास कर रहा है, एक पॉइंट से पास कर रहा है। सिमिलरली अगर ये point Q, circle point Q से पास करेगा तो एक्स का क्या डालेंगे हम, टू का स्क्वायर, वाई के जगह माइनस वन का square plus two into G X के जगह two plus two into F Y के जगह minus one plus C is equal to zero. ये कितना हो जाएगा फोर जी, एक साथ लिखते हैं, ये कितना हो जाएगा minus two F is equal to minus C और दो दूना चार प्लस एक पाँच, तो ये माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। इक्वेशन ये बी हो गया, ओके। और तीसरा है पॉइंट आर, आर से पास करेगा तब क्या बन जाएगा, थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, ध्यान से देखेंगे, plus two into G into three plus two into F into two plus C is equal to zero. So ये हो जाएगा six G, okay, plus four F, six G plus four F is equal to minus C minus three three ज़ा नाइन और प्लस फोर, तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, नौ चार तेरह हो जाएगा, माइनस थर्टीन। इक्वेशन ये सी हो गया। अब बेसिक टास्क क्या है, G two G plus two F is equal to minus C minus two. दूसरा क्या है, four G minus two F is equal to minus C minus five. और तीसरा क्या है, six G, okay, six G plus four F plus four F, six G plus four F is equal to minus C minus thirteen. यही तीन इक्वेशन है और इसी तीन इक्वेशन को सॉल्व करके जी एफ सी की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। चलिए, हमने इसको ए ऑलरेडी माना, इसको बी ऑलरेडी माना और इसको सी ऑलरेडी माना। So we can write here A plus B, A plus B को ऐड करेंगे तो ये टू एफ टू एफ कट जाएगा। So six G is equal to minus two C minus seven, right. और अगर हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर तीनों इक्वेशन को ऐड करेंगे, नहीं तीनों को नहीं ऐड कर, ऐड करेंगे। अब क्या करते हैं, बी को दो से मल्टीप्लाई करते हैं और इसमें सी में ऐड करते हैं। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ध्यान से, eight G plus six G कितना हो जाएगा, fourteen G minus four F plus four F zero. So this is equal to minus two C minus ten और minus C minus minus C minus कितना हो जाएगा ये, दो से minus C minus thirteen, okay. So we have fourteen G is equal to minus three C, minus three c minus twenty three. I hope आपको समझ में आया होगा, राइट। ये चीज हो गया। अब यहाँ से, यहाँ से हम लोग g की वैल्यू क्या ले सकते हैं, minus two c minus seven over six. So we can put the value g in this equation. So 14 into g के जगह minus two c minus seven divide by six is equal to minus three c minus twenty three. Okay, same चीज है, इसको कैलकुलेट करेंगे। सो टू थ्री जा, आ, सिक्स, टू सेवन जा क्या हो जाएगा हमारा fourteen. So minus fourteen c minus forty nine, so this is equal to minus nine c and, uh, ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी नाइन। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। So minus forty nine plus sixty nine, so this is equal to minus fourteen c minus nine c. So five c is equal to twenty, so c is equal to four. C का वैल्यू आ गया फोर। अब जैसे ही सी का वैल्यू फोर आएगा, यहाँ से जी की वैल्यू को हम लोग फाइंड कर सकते हैं minus two into four minus seven divide by six. So ये हो जाएगा minus eight minus seven divide by six minus fifteen over six. तो ये क्या हो जाएगा, माइनस, दो से कर लेंगे तो तीन से करेंगे minus five by two, right. तीन दोनों अच्छे, तीन पचे पंद्रह, minus five by two. So g की वैल्यू आ गया माइनस फाइव बाई टू। अब जी और सी की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में पुट कर देंगे जहां से हमें एफ को निकालना है, तो एफ की वैल्यू यहाँ से इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं, two g plus two f is equal to minus c by two. तो two into g minus five by two plus two into f की वैल्यू निकालना है मुझे। So this is equal to minus c minus two, so minus four minus two, so two two cancel हो जाएगा, minus five plus two f is equal to minus six, right. So two f is equal to minus six plus five, so this is equal to minus one. So f की वैल्यू यहाँ से माइनस वन बाई टू आ गया, ठीक है। So f is equal to minus one by two, g is equal to minus कितना आया फाइव बाई टू और c is equal to four. Equation क्या था, x square plus y square plus two into g x five by two into x plus two into f minus one by two into y plus c is equal to four, ठीक है। दो से दो कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो इक्वेशन ऑफ circle आ गया x square plus y square plus five x plus जी की value minus five by two है, सो माइनस हो जाएगा ये minus five x minus y plus four is equal to zero. काफ़ी लंबा हो गया ये क्वेश्चन, लेक्चर भी काफ़ी लंबा हो गया। तो आई होप यहाँ पे आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। तीन पॉइंट था, तीन पॉइंट से हम लोगों ने तीन इक्वेशन निकाला और तीन इक्वेशन से हम लोगों ने दो इंडिपेंडेंट मतलब डिपेंडेंट इक्वेशन निकाला और उस दो इक्वेशन को सॉल्व करके हम लोगों ने तीनों वेरिएबल को निकाला जी एफ सी को, और इसका वैल्यू हम लोगों ने इक्वेशन स्टैंडर्ड इक्वेशन में पुट कर दिया। आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर 19 और 20 करेंगे और इसके आगे का क्वेश्चन करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। हैव ए नाइस डे। जय हिंद।